हेलो एब्रीवन दिस इज अर्चना एंड वन्स अगेन वेलकम बैक टू आर यूटूब चैनल तो आज मैं आपके सांथ सेर करने जा रही हूं आलू बैगन की सबजी तो आज हम बिल्कुल देशी स्टाइल में आलू बैगन की सबजी बनाएंगे जिस तरीके से गाओं में कर दिया होगा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको असानी से मिल सके और आभी पसंद आती है तो लाइक कर देना ये फ्री आफ कोस्ट है तो चलिए जादा बात ना करते हुए फटा-फट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं तो आलू के लिए के लिए तो यहां मैंने गोल साई वाले बैगन लिया है आप चाहे तो लमबे वाले बैगन भी यूज़ कर सकते हैं और अब हम इने सबसे पहले काटकर रेडी कर लेते हैं निया है और मैंने यहां बैगन काटकर Civic आप चाहे होले हडा सकती हैं कि चोटे चोटे तुख्रों में जजर सकते हैं सबसे पहले मिश्चात पाणी यहां तो यहां में गाता है कि अंब निख को सीड़िन, पैसा अगोड़ा chung jump all b सबजी बनाना स्टार्ट करते हैं तो गैस ओन करके मैंने एकड़ाई ले लिया और इसमें डाल दिया है चार चमच के करीब तेल तो तेल को हम अचीता से गर्म होने देंगे और यहां मैंने सरसो तेल लिया है आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ओल यूज कर सकते हैं और सरसो तो इसे अचीता से गर्म होने देंगे जब तक तेल में धुआ ना आ जाए नहीं तो फिर सरसो तेल से कच्छी रहेगी तो सबजी में स्मेल आएगा तो आप देख सकते हैं सरसो तेल से धुआ आना स्टार्ट हो चुका है तो इसका मतलब कि हमारा सरसो तेल अचीता से गर् इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मेथि दाना, अब अब रहे हम इन दोनों को अच्छी तर से चटकने देंगे, जैसे इशहतो इंग पर आलुट होतो हील्ए करण हो जाद से पके नहीं ब करना हे थे 2-3 मिनट के लिए, हम इसे मीडियम आज पर करे एक्पारining क ऐसे ज्यादा मुझे फ्राई नहीं ओडिए थो अब हम इसमें डालेंगे बैगन तो आप साथ झालए अर्चिकरण को घगके अब देख सकते हैं कि अर्चुति आलू बैगन को भी खर्राई करलेंगे अब हम इसमें डाल देंगे मसाले तो यहां मैंने लिया था थोड़ा सा राई और लसन इन दोनों को अच्छी तर से पहले पीस कर रेडी करेंगे इसके साथ ही इसमें डाल दूंगी एक चमज के कडिब धनिया पाउडर आधा चमज जीरा पाउडर थोड़ा सा काली मेच इसके साथ इसमें एड कर देंगे हल्दी पाउडर और हम इन सबको एक बार अच्छी तर से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पर ही हम मसाले को सबजी के साथ अच्छी तर से भून कर रेडी कर लेंगे थोड़ी दिर मसाले के साथ सबजी को भूने के बाद अब हम इसमें एड कर देंगे थोड़ा सा नमक तो नमक आप अपने स्वात के अनुसा डालें और नमक डालने के बाद हम इसे अच्छी तरसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए अभी हम इसे 2-3 मिनट के लिए और अब यह मिन्हें टमाटर के साथ अच्छी तरसे मिक्स कर लेंगे टमाटर को तब तक सबजी को भूनेंगे जब तक हम श्ची तरसे मिक्स करने के बाद हम उड़ा tussen के ठकर ठक कर बखाएंगे ताकि तमाटर हमारा असानी से सव्फ हो जाए ठुटि देर में चेक कर लेते है तो एक बर सब्जी को अचीता से मिक्स कर देंगे और टामाटर काफी हद तक सौफ्ट हो चुकाlex तो इसे अचीता सेिंक्स करने के बाद अब इसमें पाणी आड कर देंगे यहां मैं जान के करीब पानी इंड करूँगी तो अभी मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ और पानी डालने के बाद इसे एक बार अचीता से मिक्स कर लेंगे बागी की बचे हुए आधा गिलास पानी भी मैं इसमें एड़ कर वेती हूँ और इसे ढख कर एक उबाल आने देंगे थोड़ी दिर के बाद हम चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि सबजी में उबाल आ चुका है अचीता से हम इसे एक बार अचीता से मिक्स कर लेंगे और चेक कर लेते हैं कि सबजी हमारा पका है की नहीं आप देख सकते हैं कि सबजी हमारा अचीता से पक चुका है तो हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं सुखाएंगे नहीं तो ठंड क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा गाड़ा हो जाता है तो हम इतना इसका तीकनेस रहने देंगे और आप चाहें तो इसे धनिया पत्ता भी एड़ कर सकते हैं और अब हम गैस की फ्लम को बंद कर देंगे और हमारा सबजी बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्फ करने के लिए तो अब आपसे आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करना शेयर करना कमेंट्स करके बताना कि आपको आपको आज की रेसिपी कैसी लगि झाल झाल